चलिए स्टार्ट करते हैं। वेरी गुड आफ्टरनून टू सभी को, गुड मॉर्निंग ऑल डिफेंस 101 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं Sanjai Mishra स्वागत करता हूं current affair and G A G S mentor आपके साथ, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर कि क्या खास बातें हैं, किन कुछ, कुछ फिजियोग्राफीज़ के इस मामले में बात करेंगे। और आपको बता दें नेक्स्ट वीक, इसी वीक में हम आपको फ्राइडे से मतलब परसों से स्टार्ट करने वाले हैं जीएस के कुछ स्पेशल टॉपिक्स, जिसमें जीएस की तैयारी करेंगे हम लोग टॉपिक वाइज। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि हम लोग जीएस के किस सेक्शन को कमेंट शुरू करें। आप लोग मुझे यहाँ बता सकते हैं डिफेंस 101 पर आप कौन से टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो जल्द से जल्द मुझे बता सकते हैं, अपना यहाँ पर कंफर्मेशन भेज सकते हैं कि किस टॉपिक पढ़ना चाहते हैं। जल्दी सेशन को शेयर कर दीजिए आप लोग यहाँ पर, और हम लोग स्टार्ट करेंगे सेशन को। जल्दी से सेशन शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ और हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। जल्दी से आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे। अब देखते हैं, पहले अगर आपने प्लस Subscription नहीं लिया अभी तक तब इसकी बात करेंगे। अगर आप तक अभी ने प्लस Subscription नहीं लिया तो क्या करना होगा, उसके लिए आपको अपने मोबाइल पर प्ले स्टोर से अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करना होगा, लर्नर ऐप। बाद में आपको वहाँ पे जुड़ जाना होगा मेरे साथ, और जुड़ने के साथ साथ आप वहाँ पे जुड़ सकने के साथ आपको क्या करना होगा, जुड़ के ही आप वहाँ पर किसी भी तरह के ऑल क्लासेस वहाँ पे ले सकते हैं। मतलब सभी एजुकेटर्स की क्लासेस, लाइव स्ट्रक्चर कोर्सेज मिल जाएंगे सभी आपको कंप्लीट वहाँ पर। और जितने भी बच्चे होंगे वहाँ पर कहीं भी कभी भी असीमित लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी। और वीकली आपको जो आपका वहाँ शो होगा, वीकली प्रश्नोत्तरी आपका होगा और सारे का डाउट सेशन आपके कंफर्म किए जाएंगे। प्लस कोर्सेज में फ़ायदा ये होता है कि सभी तरह के एजुकेटर से आपको पढ़ने का मौका मिलता है और आप उनसे अनलिमिटेड क्लासेस ले सकते हैं। मतलब कितनी भी क्लासेस आप उनसे पढ़ सकते हैं बिना किसी रोक टोक के। और जितनी भी ज़्यादा क्लासेस आपको मिलेंगी उतना ज़्यादा आपको वहाँ पर चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। और टेस्ट के बाद डाउट सेशन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है वो भी आपको वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है और सारा उसी के साथ होगा। और कितने भी एजुकेटर से पढ़ सकते हैं, अपने फेवरेट एजुकेटर के साथ साथ आप कितने अनेक फेवरेट एजुकेटर से पढ़कर अपने नए नए तरीके से टॉपिक को कंफर्म कर सकते हैं। मतलब जो एजुकेटर पढ़ाते हैं वो हर एक नया तरीका होता है, उनका इनोवेटिव तरीका होता है जिससे वो पढ़ाने की कोशिश करते हैं, जो आपको वहाँ पर समझाने की कोशिश की जाएगी। तो आज के टॉपिक में हम लोग कुछ पर्वतों की बात करेंगे, कुछ आपके डेजर्ट्स की बात करेंगे, कुछ ग्रासलैंड्स की बात करेंगे, सारी चीज़ें वहाँ कंफर्म करेंगे। तो सबसे पहले आप अभी लोग सेशन को शेयर कर दें, मैं भी शेयर कर देता हूँ, आप लोग भी शेयर कर दीजिए जल्दी से, ठीक है। फिर स्टार्ट करते हैं सेशन को। आई होप आप लोग सभी लोग कर चुके होंगे शेयर, मैं भी शेयर कर देता हूँ, ठीक है भाई। तो चलिए कौन कौन सा सेशन होगा यहाँ पर, जल्दी शेयर कर दें और लाइक कर देंगे सेशन को।
चलिए सेशन लाइव हो चुका है आप लोगों का यहाँ पर, और जल्दी से शेयर कर देंगे सभी लोग और सेशन को लाइक कर देंगे। और यहाँ पे हम लोग जो टॉपिक शुरू करने वाले, देखिए अगर आपने एजुकेशन अभी नहीं लिया पर Subscription कैसे लेंगे, प्ले स्टोर पर जाएंगे, मोबाइल नंबर अपना रजिस्टर करेंगे, प्लस अपना गोल चूज़ करेंगे। गोल चूज़ करने के बाद Subscription आप ले सकते हैं। मिनिमम वन ईयर का Subscription आपके लिए बहुत ही बेहतर होता है, क्योंकि सिक्स मंथ में आप चीज़ों को उतना अच्छा समझ नहीं पाते हैं, बहुत जल्दबाजी हो जाती है उसमें। तो आप कम से कम एक साल का Subscription जब लेंगे तो उसमें फ़ायदा भी है आपका, लगातार आप बहुत कम समय में ज़्यादा बैचेस पा जाएंगे और कम पैसे ही डिफरेंस देना होता है। सिक्स मंथ का डिफरेंस मैक्सिमम आप देख सकते होंगे यहाँ पर सिक्सटीन हंड्रेड राउंड डिफरेंस है, जबकि अगर दोबारा फिर से आप लेंगे सिक्स मंथ का सेवेंटी टू हंड्रेड आपको रुपीज़ देने पड़ेंगे। वैसे कोशिश की जाएगी कि आप लोग को दोबारा पढ़ना ही ना पड़े, इतना पढ़ा दिया जाएगा कि आप लोग सेलेक्ट हो जाएँ, ये हम लोगों की कोशिश रहती है। चलिए जल्दी स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट अगला सेशन स्टार्ट करेंगे, इसमें जानेंगे क्या खास बातें हैं। आज हम पढ़ेंगे विश्व के प्रमुख घास के मैदान। विश्व के जो प्रमुख घास के मैदान हैं, ग्रासलैंड्स हैं, उनके बारे में जानेंगे। सबसे पहले जान लेंगे घास के मैदान होते क्या हैं। तो देखो टाइप ऑफ ग्रासलैंड्स के बारे में बात करेंगे और घास के मैदान जब जान जाएंगे तो फिर उसको हम अलग अलग देशों में अलग अलग तरीके के घास के मैदानों को देखने की कोशिश करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं घास के मैदान क्या होते हैं। तो देखिए घास के मैदानों में क्या खास बात होती है। ऐसे देखो जिनकी ऊंचाई झाड़ियों से भी कम देखने को मिलती है, मतलब झाड़ियाँ मतलब श्रब्स होती हैं उनसे भी कम इनकी ऊंचाई देखने को मिलती है, वो घास के मैदान आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो बहुत ही कम ऊंचाई पर होंगे। ठीक है, तो इसलिए जल्दी जल्दी जो लोग यहाँ पे नहीं जुड़े हैं अभी तक जुड़ जाएं भाई जल्दी से लोग, और फिर स्टार्ट करते हैं सेशन को। ठीक है, तो देखिए घास के मैदानों के बारे में जानेंगे तो लिखो वर्ल्ड इंपॉर्टेंट ग्रासलैंड, लिखिए वर्ल्ड इंपॉर्टेंट ग्रासलैंड। अब देखो ग्रासलैंड के बारे में जानना तो दो तरीके के बताते हैं। ग्रासलैंड दो तरीके के होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए जो ग्रासलैंड होंगे दो तरीके, कौन कौन से, टू टाइप होते हैं। पहला कौन सा होता है, पहला होता है उष्णकटिबंधीय, ठीक, यहाँ पे क्या होगा, शीतोष्णकटिबंधीय। देखो हिंदी में जानते हैं ये तो, हिंदी में पेपर तो ऐसे आपके डिफेंस के बहुत कमी आते सब है, लेकिन जल्दी बच्चे समझ नहीं पाते क्योंकि मेजर वहाँ पे इंग्लिश की डिमांड आपकी रहती है पेपर में, तो इसलिए पेपर की इतनी तैयारी कर लेते हैं उनको हिंदी समझ ही नहीं आती। तो उष्णकटिबंधियों को हम लोग अगर यहाँ बात करें इस तरह कैसे होगा, ट्रॉपिकल टेम्परेट। एक हो गया उष्णकटिबंधीय, एक हो गया शीतकटिबंधीय। दो घास के मैदान होते हैं यहाँ पर देखने मिले, टू टाइप ऑफ ग्रासलैंड होते हैं। कहते हैं उष्णकटिबंधीय कैसे पता चलेगा, शीतकटिबंधीय कैसे पता चलेगा? तो उष्ण और शीतकटिबंधीय पता चलने का रीजन क्या होगा, कैसे पता चलेगा उष्णकटिबंधीय और शीतकटिबंधीय? तो देखें, तो उष्णकटिबंधीय का पता कैसे चलेगा? तो देखें यहाँ पर उष्णकटिबंधीय क्या होता है। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान वो होंगे जो कहाँ पे होंगे, जो जीरो से थर्टी डिग्री के आसपास के क्षेत्रों में पाए जाएंगे। जो जीरो से थर्टी डिग्री के क्षेत्र में आसपास पाए जाएंगे उसे उष्णकटिबंधीय कहते हैं। और जो थर्टी डिग्री एंड अबव होते हैं, जो पोल्स की तरफ बढ़ने पर, वो वहाँ पे टेम्परेट ग्रासलैंड देखने को मिलेंगे। नॉर्मली यही कॉन्सेप्ट होता है, लेकिन हाँ हंड्रेड वन परसेंट यही होगा, क्योंकि हर जगह कहीं कहीं पे क्या होता है, वो चीज़ें थर्टी डिग्री पे ही चेंज हो जाती हैं। ठीक, तो ये आपका नॉर्मली जो आपका फिनोमिना होता है, नॉर्मल जो फिनोमिना होता है उनके लिए है यहाँ पर कि जैसे देखें जीरो से थर्टी डिग्री के आसपास जब जाएंगे यहाँ पर ट्रॉपिकल होगा, दूसरा क्या होगा, ठीक, तो यहाँ पे होगा कौन सा, यहाँ पे टेम्परेट ग्रासलैंड होते हैं जहाँ पे थर्टी सिक्सटी के बाद होगा। और यहाँ पे कौन से होंगे इन जगहों पर, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान होते हैं। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दूंगा, कुछ घास के मैदान बताऊंगा, उनके नाम भी आपको लिखने होंगे, लोकेशन और वो क्या क्या कहलाते हैं उनके बारे में भी आपको बताया जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से लिखेंगे आप यहाँ पर, लिखो, हेडिंग डाल लो, वर्ल्ड फेमस ग्रासलैंड, विश्व के प्रमुख घास के मैदान। तो लिखेंगे घास के मैदानों को मैंने दो तरीके से बताया, एक गर्म होते हैं, एक ठंडे वाइज होते हैं। ठंडे मतलब कंटेंट वाइज ठंडा देखा गया है। अब आपको मैं घास के मैदान अगर बताऊं तो दो तरीके से देखना, घास के मैदान कॉन्टिनेंट वाइज भी देख सकते हैं, लोकेशन वाइज भी देख सकते हैं, सब देख सकते हैं। तो लिखो, लिखो गॉस ग्रासलैंड, तो ग्रासलैंड में लिखो, सबसे पहले लिखो प्रेरीज ग्रासलैंड, ग्रासलैंड लिखो प्रेरीज। ठीक, प्रेरी कहाँ मिलता है, नॉर्थ अमेरिका में, कहाँ पर, यूएसए मिलता है। और इसको हमने कल भी बताया था, क्या कहते हैं इसको, ब्रेड बास्केट कहते हैं, क्योंकि यहाँ गेहूं की पैदावार बहुत होती है। क्या होती है? गेहूं की पैदावार यहाँ पर बहुत होती है, इसलिए इसको प्रेरीज बोलते हैं। कहाँ पे होता है? नॉर्थ अमेरिका में, और ब्रेड बास्केट के नाम से भी इसे जाना जाता है। ठीक है, तो लिखें आगे, ये हो गया प्रेरीज जो कि ठंडा घास का मैदान है यहाँ पर। अगला लिखें, कहाँ मिलता है? वाइड गिरनी, एक्सटेंसिव रेंजिंग होती है बहुत ज़्यादा। यहाँ पर क्या होती है? यहाँ पे चारा, चारागाह होता है, चारागाह के लिए फेमस है ये, चारागाह के लिए फेमस। दूसरा क्या होगा? पुस्ताज। पुस्ताज, पुस्ताज किस लिए फेमस है? कहते हैं रिच ब्लैक सॉइल के लिए। ठीक, रिच इन ब्लैक सॉइल, जो आपकी पुस्ताज मैदान होते हैं वो काली मिट्टी उसमें पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। और काली मिट्टी किस लिए जानी जाती है? कॉटन क्रॉप के लिए। किसकी? कॉटन क्रॉप करते हैं यहाँ पर। तो रिच इन ब्लैक सॉइल इसमें कॉटन क्रॉप के लिए इंपॉर्टेंट होगी। और यहाँ पे किस चीज़ का और प्रोडक्शन होता है? अबेंडेंट वीट प्रोडक्शन। क्या होगा पुस्ताज में? क्या होगा? अबेंडेंट वीट प्रोडक्शन, अबेंडेंट, ठीक, अबेंडेंट वीट प्रोडक्शन होता है यहाँ पर, मतलब पर्याप्त मात्रा में गेहूं का उत्पादन देखा गया पुस्ताज। अब पुस्ताज के अलावा बताएं पुस्ताज में क्या क्या होता है? शुगर फ्रॉम शुगर बीट। और ये कहाँ मिलता है पुस्ताज? तो ये जान लीजिए क्वेश्चन पूछा गया, पुस्ताज की लोकेशन क्या होगी? हंगरी। भूख वाला हंगरी नहीं, देश वाला है। ठीक, तो देश वाला जो होता है उसमें स्पेलिंग क्या होगी, और जो भूख वाला होता है उसकी स्पेलिंग क्या होगी, तो बताएं। हंगरी होगा। ठीक है, हंगरी के बाद क्या होगा? यूक्रेन। यूक्रेन के बाद क्या होगा? रोमानिया, रोमानिया। ठीक है, इन देशों में पुस्ताज मिलेगा। क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार पूछा भी गया है। तो यहाँ पे गेहूं की भी अबेंडेंट होता है गेहूं के लिए, और ये कैसा है? रिच इन ब्लैक सॉइल, काली मिट्टी में ये पाया जाता है। तो ये सब देश जहाँ पे है वहाँ पे ही मिलता है। कहाँ पर? हंगरी, यूक्रेन और रोमानिया में। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला घास का मैदान है पंपास। पंपास घास का मैदान बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये कहाँ मिलेगा? साउथ अमेरिका में, अर्जेंटीना में। कहाँ पे? साउथ अमेरिका के अर्जेंटीना में।
ठीक, क्या होगा आपका, यहाँ पर गेहूं के खेती की जाती है। वैसे ये साउथ अमेरिका में, अर्जेंटीना में है। यहाँ पे क्या होता है, एक घास उगाई जाती है अल्फा अल्फा, जो हाईली न्यूट्रियस घास होती है, अल्फा अल्फा घास उगाई जाती है जिसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है। और dairy products, extensive wheat production region, तो यहाँ पे क्या क्या होगा, यहाँ पर जानवरों को अल्फा अल्फा ग्रास खिलाई जाती है, खासतौर से यहाँ पे मांस का उपयोग भी होता है और दूध के लिए भी होता है। तो dairy product, extensive wheat production क्या होगा, ठीक है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा किसके, पंपास के बारे में। आगे लिखेंगे पंपास के बाद डाउन्स। डाउन्स कहाँ पे होते हैं, डाउन्स कहाँ पे होंगे, तो डाउन्स आपको पता है कहाँ होंगे, ठीक, कहाँ पे होंगे, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स के घास के मैदान होते हैं। और ये किसके लिए होते हैं, सीप और कैटल रियरिंग के लिए, कैटल रियरिंग के लिए, भेड़ और पशुपालन के लिए ये उपयुक्त होगा। और इसमें कहा गया ये क्या होता है, यहाँ पर वीट और बीफ का एक्सपोर्ट होता है। यहाँ से क्या होता है, it deals with the export of wheat and beef, ठीक, वीट एंड बीफ बोलते हैं, बीफ प्रोडक्शन यहाँ पर आगे रहेगा। आई होप आप समझ गए होंगे इतना, ठीक है, इतना समझ में आ गया। कोई डाउट पूछ सकते हो आप, और जब मैप पे आप बनाएंगे तो खुद ही जान जाएंगे कौन सा आपका कैसा होने वाला है यहाँ पर, ठीक है। अगला लिखेंगे, अगला लिखिए वेल्ड। अगले घास का मैदान क्या है, वेल्ड। ये कहाँ पे है, यहाँ मक्का उत्पादन बहुत होता है, मेज ट्रायंगल भी कहते हैं इसको, ठीक, मेज ट्रायंगल भी कहते हैं यहाँ पर। और सीप और कैटल रियरिंग के लिए जाना जाता है।
ठीक है, तो ये आपका होगा सीप एंड कैटल रियरिंग के लिए जाना जाता है यहाँ पर। ये आपका साउथ अमेरिका में है। कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में स्थित है ये मैदान। ठीक है, तो ये आप पूछा जाता है कहाँ पर? साउथ अमेरिका में। तो कुछ आपसे और भी मैदान है जिनके बारे में यहाँ पर पूछा गया है, आपको बताना है हमको। तो लिखिए सम अदर इंपॉर्टेंट ग्रासलैंड्स, जिनको हम लिस्ट में यहाँ पे इंक्लूड कर देंगे। तो लिखिए सम अदर इंपॉर्टेंट ग्रासलैंड्स। ठीक है, कौन कौन से ग्रासलैंड होंगे? देखो यहाँ पे ग्रास के मैदान है स्टेपीज, कहाँ से हैं ये? यूरोप और नॉर्थ एशिया से। स्टेपीज के बाद लिखेंगे पुस्ताज। पुस्ताज कहाँ पे है ये? हंगरी में, हंगरी में। ठीक है, पुस्ताज। फिर आएंगे प्रेरीज, इसके ऊपर कल क्विज कराएंगे, इसलिए आज इसको हम पढ़ाया दे रहे हैं। इसी तरह होगा, पढ़ाया जाएगा, क्विज कराया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, क्विज कराया जाएगा। ठीक, अगला है, ठीक, ये होगा आपका कहाँ पर? ये अर्जेंटीना में होगा पंपास। ठीक है, अर्जेंटीना में पंपास होगा। इसके बाद पूछते हैं वेल्ड कहाँ पर है? साउथ अफ्रीका में है वेल्ड यहाँ पर। और डाउन्स तो आपको पता ही कहाँ पे है, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में। ठीक, डाउन्स कहाँ होगा? ऑस्ट्रेलिया में। इसके बाद पूछे कैंटाबरी कहाँ होगा? कैंटाबरी कहाँ होगा? कैंटाबरी न्यूजीलैंड में होगा। कहाँ होगा? न्यूजीलैंड में। ठीक है, ठीक है ना इतना। चलिए आगे, आगे दिया गया यहाँ पर सवाना। सवाना कहाँ पे होगा? अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका एंड ऑस्ट्रेलिया में। इसके बाद बात करेंगे टैगा की। टैगा कहाँ है? यूरोप और एशिया में। ठीक, यूरोप और एशिया में। बात करते हैं सेलवास की। सेलवास कहाँ पे होगा? साउथ अफ्रीका में।
देखिए आप लोग यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान दीजिए, आपका यहाँ पे साउथ अमेरिका और साउथ अफ्रीका में अंतर है, इसलिए कभी परेशान मत होइएगा। साउथ अमेरिका अलग लिखना, साउथ अमेरिका अलग है, साउथ एशिया आपका साउथ एशिया अलग है। तो यूरोप और ये सब है जो आपका अगर बहुत ज़्यादा आ जाए तो ये बिल्कुल अलग हो। सेलवास कहाँ पे है? ये साउथ अमेरिका में है, ठीक है। अब आप मैप देख सकते हैं यहाँ पर घास के मैदान, तो ये कंप्लीट हो गया टॉपिक घास के मैदानों का, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे मैंने लिखवा दिए। अगर आपको और लिखना तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इतना कंफर्म है। किसी को डाउट हो मुझसे पूछ सकता है, कोई भी क्वेश्चन आपका हो तो मैं उससे पूछ सकते हैं आप लोग, बता दूंगा मैं आपको। यहाँ पर जल्दी से आप लिख सकते हैं कोई डाउट है तो। चलिए अगला टॉपिक कौन सा हमारा, जल्दी से बाकी लोगों को भी जोड़ लीजिए जो लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं, ठीक है। चलिए आगे नंबर, अब बात करते हैं वर्ल्ड फेमस डेजर्ट की। डेजर्ट पहले बात जान लो, डेजर्ट कहते हैं किसको है, ये बात जानना बहुत जरूरी। डेजर्ट्स क्या होते हैं, डेजर्ट के बारे में आपको बता दूं, डेजर्ट वो स्थान होते हैं जहां पर वार्षिक वर्षा का औसत आपका 25 सेंटीमीटर से कम होता है। जहां पे वार्षिक वर्षा क्या होती है, 25 सेंटीमीटर से कम होती है, उसे क्या कहते हैं, दैट्स कॉल्ड डेजर्ट, उसे मरुस्थल कहा जाता है। या प्रेसिपिटेशन जहां लेस देन 25 सेंटीमीटर एनुअली होता है उसे डेजर्ट कहते हैं। तो आगे लिखेंगे डेजर्ट के बाद देखेंगे यहाँ पर, ठीक है, लिखेंगे डेजर्ट में क्या होगा, डेजर्ट। लेकिन डेजर्ट, डेजर्ट मतलब होता है आपका सिंपली मरुस्थल। तो मरुस्थल जहाँ पे वार्षिक वर्षा का औसत क्या हो, 25 सेंटीमीटर से कम हो, उसे कहते हैं डेजर्ट, ठीक है। तो याद रखेंगे इसको। भारत में डेजर्ट कहाँ कहाँ मिलते हैं, भारत में पश्चिम में। और ये भी जान लेना, विश्व के जो सबसे पुराने डेजर्ट हैं, वर्ल्ड मोस्ट ओल्डेस्ट अगर डेजर्ट की बात की जाए, विश्व के सबसे जो डेजर्ट हैं आपके कहाँ मिलेंगे, वर्ल्ड के जो फेमस डेजर्ट हैं वो हमको कहाँ किस हिस्से मिलेंगे हमेशा, तो वर्ल्ड फेमस डेजर्ट।
कहाँ मिलेंगे? वेस्टर्न पार्ट में। कहाँ पर? पश्चिमी हमले में। कहाँ पर मिलेंगे? पश्चिमी मैदानों में मिलेंगे डेजर्ट आपको। वेस्टर्न घाट में आपको डेजर्ट देखने को मिलेंगे। मतलब जो आपका वेस्टर्न रीजन होता है, किसी भी कॉन्टिनेंट का वेस्टर्न हिस्सा हो, वहाँ पर आपको ज़्यादा डेजर्ट देखने को मिलेंगे। ठीक, पहला कंसेप्ट क्लियर हो गया कि डेजर्ट क्या होते हैं, जहाँ 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है उसे डेजर्ट कहते हैं। दूसरा क्या कहा गया है यहाँ पर? दूसरा कहा गया कि जहाँ पर कहाँ पे मिलते हैं डेजर्ट, तो डेजर्ट आपको कहाँ मिलेंगे? डेजर्ट आपको मिलेंगे किस जगह मिलेंगे? अब देखो यहाँ मैप पर देख सकते हैं, डेजर्ट हमेशा आपको दो हिस्सों में मिलेंगे पृथ्वी के। याद रखिएगा ध्यान से, यहाँ समझ लीजिए, याद क्या कैसे करना। देखो ये जो डेजर्ट है और ये है, ये है, तो देखो डेजर्ट आपको हमेशा कहाँ मिलेंगे? हाई प्रेशर बेल्ट में। क्या होगा? हाई प्रेशर, उच्च वायुदाब वाली क्षेत्रों में आपके डेजर्ट पाए जाएंगे। और ये उच्च वायुदाब जो पृथ्वी बनता कहाँ कहाँ बनता है? पृथ्वी पर उच्च वायुदाब जो जगह बनता है, देखो तो समझो बात को, पृथ्वी पर उच्च दाब कहाँ बनेगा? पृथ्वी पर हाई प्रेशर जोन कहाँ बनता है? ठीक, हाई प्रेशर जहाँ पे होगा वहाँ मिलेगा ये प्रेशर कहाँ पे? हाई प्रेशर बेल्ट जहाँ पे होगी वहाँ पे आपको ये डेजर्ट देखने को मिलेंगे। कैसे मिलेंगे देखो ध्यान से। देखो जहाँ हाई प्रेशर होगा वहाँ हवाएं नहीं आती, पवनें नहीं आती, पवनें नहीं आएंगी तो बरसात नहीं होगी। तो मैक्सिमम जो डेजर्ट होगा वो थर्टी डिग्री और नाइन्टी डिग्री के आसपास देखने को नहीं मिलती है, वहाँ पे डेजर्ट आपको देखने को नहीं मिलेंगे। कैसे देखो यहाँ पे जीरो डिग्री पे लो प्रेशर होता है, फिर यहाँ पे हाई प्रेशर हो जाएगा, फिर यहाँ हाई प्रेशर हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है कि डेजर्ट कहाँ पे रखा है, जीरो से तीस के बीच में डेजर्ट बहुत नामुमकिन जैसा मिलेगा आपको, वहाँ पे बहुत कम मिलते हैं। थर्टी डिग्री के आसपास जहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट है वहाँ डेजर्ट ज़्यादा मिलेंगे देखने को, मरुस्थल वहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेंगे। विश्व के बहुत सारे मरुस्थल आपको वहाँ देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो देखेंगे आगे जरा यहाँ पर बहुत पुराने जो डेजर्ट्स हैं उनके बारे में जानेंगे। तो डेजर्ट्स में देख रहे हैं तो मरुस्थल, तो मरुस्थल दो तरह के होते हैं, हॉट एंड कोल्ड। देखो और कंकड़ पत्थर के भी होते हैं। देखो हॉट कोल्ड, जैसे आपने देखा होगा वहाँ पर यूएई में एक डेजर्ट होता है, जैसे हम बोलते हैं हमादा बोलते हैं, वहाँ पर डेजर्ट होता है, कंकड़ पत्थर के होते हैं, तो ऐसे बोल लेते हैं उनका नाम हो। तो हॉट भी होते हैं, कोल्ड भी होते हैं। देखो हॉट डेजर्ट कहाँ होंगे? हमेशा पश्चिम में होंगे, ठीक है, अपने कंट्री पे होंगे, ठीक, तो अपने यहाँ पे अपने फ्लोर पे होंगे, तो ये आपका हॉट डेजर्ट हो जाएगा। लेकिन जब ईस्ट में मिलेगा तो उसे कोल्ड डेजर्ट कहते हैं। तो ईस्ट में क्या होता है?
और ये आपका हॉट डेजर्ट क्या होता है, ये आपका कहाँ पे होता है, ये पूरा पूरा आपका देखेंगे ईस्टर्न पार्ट में देखने को मिलेगा। गर्म मरुस्थल जो होते हैं ईस्टर्न पार्ट देखने, वेस्टर्न पार्ट में सॉरी देखने को मिलेंगे। वेस्टर्न पार्ट में आप जितना रहेंगे वहाँ गर्म मरुस्थल होंगे। जैसे इंडिया में कौन सा है ऑप्शन अगर देखा जाए तो इंडिया में कौन सा है, थार डेजर्ट। उसके बाद कौन सा डेजर्ट हमारा ठंडा डेजर्ट कौन सा है, ठीक, तो ये आप देख सकते हैं इंडिया में लेह आपका कोल्ड है और आपका थार क्या है, हॉट डेजर्ट में आता है, ठीक है। इसी तरह दुनिया भर में ठंडे और गर्म डेजर्ट को क्लासीफाइड किया गया है। जल्दी से स्टार्ट करते हैं भारत में ठंडे और गर्म मरुस्थल देखने के लिए। तो लिखो जरा वर्ल्ड फेमस डेजर्ट, लिखो <clears throat> वर्ल्ड फेमस डेजर्ट, ठीक। तो वर्ल्ड फेमस डेजर्ट में देखेंगे, कहते हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा तापमान कहाँ पे होता है, अल अजीजिया में होता है। कहाँ पे होता है, अल अजीजिया में होता है। कहाँ पे 50 डिग्री से ऊपर देखा गया, कहाँ पे, अल अजीजिया में। सबसे टेम्परेचर सब क्या है, अल अजीजिया, ठीक है। 1992 में, ठीक, 57 पॉइंट आपका देखेंगे कितना, 77 डिग्री सेल्सियस तापमान यहाँ का हो गया था। कहाँ पर, अल अजीजिया में सबसे ज़्यादा। वो कहाँ पर है, किस देश में ये, लीबिया में। सबसे ज़्यादा तापमान कहाँ पर रहा है, अल अजीजिया में रहा। ध्यान से सुनेंगे इसको, फिर से मिटा के टेम्परेचर लिख देते हैं अगर आप लोग देख ना पा रहे हो तो। अल अजीजिया कितना होगा, 57.77 डिग्री सेंटीग्रेड आपका तापमान यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब मैं आपको कुछ डेजर्ट्स के नाम लिखूंगा और आपको वहाँ पे उनके बारे में लिखना है, उनके टॉपिक के उनके बारे में लिखना है। डेजर्ट्स के बाद लिखेंगे आप उनकी लोकेशन कहाँ पे, और ठंडे हैं गर्म है, ठीक है। तो लिखें जरा सा यहाँ पे, यहाँ पर जो दुनिया भर के डेजर्ट्स हैं उनके बारे में जानेंगे हम लोग। लिखो सबसे पहले अंटार्कटिका, दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट कौन सा है, अंटार्कटिका है। वर्ल्ड सबसे सबसे बड़ा डेजर्ट अगर पूछा है दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट कौन सा, अंटार्कटिका। सहारा तो तीसरे नंबर पे आता है, तो लिखे पहला डेजर्ट कौन सा होगा, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका मरुस्थल जो होगा सबसे बड़ा मरुस्थल होगा ये यहाँ पर। और कहाँ पर है ये, ये आपका नॉर्थ अमेरिका में आता है। कहाँ पे, ये आपका पूछा जाएगा नॉर्थ अमेरिका में भी देखा जाए, अंटार्कटिका, अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट में है। ये पोलर आइस होता है, ये कहाँ पे, अंटार्कटिका में।
ठीक है, दूसरा कौन सा होगा? आर्कटिक, सीरियल वाइज। आर्कटिक मरुस्थल कहाँ पे होगा? ये भी पोलर आइस और इन, इन टुंड्रा रीजन में आता है। और ये कौन कौन से देशों में आएगा? ये North America, North America, Europe, Europe और एशिया। ठीक, तो ये आपके डेजर्ट हो जाएंगे आर्कटिक में, कहाँ कहाँ आर्कटिक मिलता है उसके बारे में। चलिए आगे देखते हैं, अगला डेजर्ट कौन सा? सहारा डेजर्ट। अगला डेजर्ट दुनिया में कौन सा है जो सबसे बड़ा है? सहारा डेजर्ट। तीसरा सबसे बड़ा डेजर्ट है ये, सहारा डेजर्ट के बारे में जानेंगे। चलिए जल्दी शेयर करते हैं भाई सब लोग, जो लोग नहीं शेयर किया अभी तक ग्रुप को में सेशन को जल्दी शेयर कर दीजिए। मैं देख रहा हूँ यहाँ पे आप लोगों के भी कमेंट नहीं आए ज़्यादा यहाँ। इक्वेटर वाली साइड नहीं मिलते दोस्त हरेन सर, ये मिलता कहाँ पर आपका है डेजर्ट? ये मिलता है आपका वेस्टर्न साइड में मिलेगा, ईस्टर्न साइड नहीं मिलते हैं, वेस्टर्न साइड मिलेंगे। हाई प्रेशर मतलब उच्च वायु दाब वाले हैं अवस्था। जैसे हम देखते हैं पृथ्वी पर एक जगह जहाँ पे टेम्परेचर कम होता है तो वहाँ पे प्रेशर बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, जीरो डिग्री के आसपास, जीरो डिग्री पर टेम्परेचर ज़्यादा होता है, इसलिए प्रेशर हल्की होकर हवाएं ऊपर उठती हैं। फिर कन्वेंशनल विंड बन जाती, फिर जब वो डिफ्लेक्ट होती हैं तो आसपास के लेटीट्यूड पर डिफ्लेक्ट होंगी, जिससे क्या बनेगा, वहाँ पर हाई प्रेशर बेल्ट बनेगा। ठीक है, सभी को दिख रहा है यहाँ पर। ठीक, तो वो हाई प्रेशर बेल्ट बन जाता है, वो वहाँ पे वो हाई प्रेशर बेल्ट के रूप में काम करेगा। ठीक है, तो चलते हैं आगे। यहाँ पर सहारा डेजर्ट जो बात कर रहे हैं, दूसरा सबसे बड़ा डेजर्ट है ये सहारा मरुस्थल। ठीक, जल्दी शेयर करेंगे। ओके, सहारा मरुस्थल के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर सहारा मरुस्थल कैसा है, तो देखो सहारा मरुस्थल के बारे में बात कर लेते हैं। सहारा मरुस्थल कहाँ सब ट्रॉपिकल है या गर्म है आपका, हॉट डेजर्ट में आएगा। इसमें आएगा हॉट डेजर्ट में, ये गर्म मरुस्थल में आएगा यहाँ पर सहारा। और ये भी जान लीजिए सहारा मरुस्थल जो होता है ये कहाँ पर होता है, ये आपका अल्जीरिया में आता है। देश अगर बात किया जाए अल्जीरिया में आएगा, लीबिया में आएगा, इजिप्ट में आएगा और मोरक्को में आएगा और सूडान में होगा, ट्यूनीशिया में होगा, ठीक है, और मॉरिटानिया में होगा मॉरिटानिया में होगा, और कहाँ पे होगा? नाइजर में होगा, मिडिल अफ्रीका में होगा और ईटीएम होगा। ये बहुत पूरे देश के लगभग आपके अफ्रीका में बहुत सारे देशों में फैला हुआ है मरुस्थलीय। तो आप वेस्टर्न जितना आपसे इतना पूछा था, वेस्टर्न सहा जितना भी आपका अफ्रीका होगा तो वेस्टर्न अफ्रीका में आपको यही डेजर्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। वेस्टर्न अफ्रीका में ये डेजर्ट आपको मिलने वाले हैं, तो ध्यान दीजिएगा इसका। आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन पूछा गया और कौन सा डेजर्ट आपके यहाँ दुनिया में है, तो सभी डेजर्ट देख लीजिए, कल इसके क्वेश्चन करवाए जाएंगे, इसलिए आप ध्यान से पढ़ लीजिए। आज मैं आज कॉन्सेप्चुअली क्लियर कर देता हूँ और आप लोग कमेंट करिएगा कौन सा सेक्शन आपका टॉपिक वाइज कवर कर लें जिससे कि आपके एग्जामिनेशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको मदद मिल सके, चाहे वो AFCAT का एग्जामिनेशन हो, चाहे वो आपका एनडीए CDS का एग्जामिनेशन हो, चाहे आपका ग्रुप एक्स वाई का हो, या फिर आपका नेवी का एग्जामिनेशन हो। तो आपको कौन सा सेशन यहाँ पे चलना है, टॉपिक वाइज सेशन करना चाहेंगे, टॉपिक वाइज MCQ करना चाहेंगे, या टॉपिक वाइज पढ़ना चाहेंगे चीज़ों को, इसलिए आप हमें बता सकते हैं यहाँ पर अपने कमेंट के द्वारा कि आप चाहते क्या होंगे। और दूसरा ये, सभी लोग टेलीग्राम पे जुड़ जाएंगे, वहाँ फ्री पीडीएफ आपको सारी अवेलेबल हो जाती हैं, जिसमें लेट्स क्रैक आपका डिफेंस एग्जाम लिखेंगे आप उसमें टेलीग्राम पर लेट्स क्रैक डिफेंस, तो आपको वहाँ पे ऑटोमेटिक हमारा ग्रुप मिल जाएगा जिसमें आप लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट की, जो कि गर्म डेजर्ट है, कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में। कैसा है? हॉट डेजर्ट है, ठीक, गर्म है ये, क्लियर। अब बात करते हैं यहाँ पर अरेबियन डेजर्ट की। और ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट में आपको मैं बता दूं कौन कौन से डेजर्ट आते हैं, तो देखो यहाँ पर लिख लेना, ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट के नाम पूछे जाते हैं। यहाँ पे कौन सा है? ग्रेट सैंडी, सिम्पसन और विक्टोरिया एटसेट्रा, ये सब डेजर्ट इसी में आते हैं। अगला लिखना है अरेबियन डेजर्ट। अरेबियन डेजर्ट ये कहाँ पर है? इराक, जॉर्डन, कुवैत वगैरह में आता है। कहाँ पे आता है? Iraq, UAE, Kuwait, Oman, Qatar, सऊदी अरेबिया, ये सारे डेजर्ट अरेबियन डेजर्ट में आएंगे सारे जहाँ पर जुटे हुए, ये सारे के सारे वहाँ पर आपके डेजर्ट होते हैं। तो ये होते कहाँ, ये मैंने बता दिया आपको। अब अगला देखिए कहाँ पे होगा। अगला डेजर्ट हमारा काला गोबी डेजर्ट है। गोबी का मरुस्थल कहाँ पे है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ये किस देश में आता है गोबी डेजर्ट, ठीक है। तो ये कैसा डेजर्ट होगा, विंटर, ये कोल्ड डेजर्ट होगा। कैसा, ठंडा, जैसे लेह हमारा सबसे ठंडा डेजर्ट है, वैसे आपका कोल्ड डेजर्ट होगा। कहाँ पर है, चाइना और मंगोलिया में। कहाँ पे आता है, चाइना और मंगोलिया में गोबी मरुस्थल। इसके बाद आएगा कालाहारी मरुस्थल, कालाहारी डेजर्ट होगा ये। ये कैसा है, हॉट डेजर्ट है यहाँ पर। और ये कहाँ मिलेगा आपको, ये आपको बोत्सवाना, नामीबिया, मतलब ईस्ट साउदर्न अफ्रीका में है। ये कहाँ पर है, साउदर्न अफ्रीका में। अगर देश के नाम पूछ लिया तो बताओ देश के नाम क्या होंगे, बोत्सवाना, नामीबिया और साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका ये कालाहारी डेजर्ट हो जाएगा जो आपके साउदर्न अफ्रीका में है। अगला लिखेंगे पेटागोनिया डेजर्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको लिख लेना, पेटागोनियन, पेटागोनियन मरुस्थल। पेटागोनियन मरुस्थल कहाँ पे है, देखें ध्यान से। पेटागोनियन मरुस्थल जो आपका होगा कहाँ पे होगा, अर्जेंटीना और चिली में होगा, अर्जेंटीना और चिली में होगा, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन साउथ अमेरिका में आता है, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में पेटागोनियन डेजर्ट आएंगे, ठीक है। आगे अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पर, या अगला क्वेश्चन पूछ सकते हैं ऐसे आपसे एग्जाम में कि सीरियन डेजर्ट कहाँ पे है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है सीरियन डेजर्ट के बारे में। सीरियन डेजर्ट ये कहाँ पे होगा, गर्म होगा, इराक, जॉर्डन, सीरिया में। कैसा होगा, गर्म होगा, इराक, जॉर्डन और सीरिया में। अब बात करते हैं यहाँ पर चिहुआ हुआ डेजर्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये डेजर्ट जल्दी सुनते नहीं लोग। चिहुआ हुआ, चिहुआ हुआ बोलते हैं इसको, चिहुआ हुआ डेजर्ट। ये गर्म होगा कहाँ, मैक्सिको और यूएसए में, हॉट होगा ये मैक्सिको और यूएसए में। अगला है कौन सा? नेक्स्ट लिखेंगे। अगला डेजर्ट कौन सा होगा? कराकुम डेजर्ट। कौन सा डेजर्ट होगा? कराकुम। कराकुम डेजर्ट कहाँ पे होगा? तो कराकुम डेजर्ट की अगर बात करें तो कोल्ड होगा तुर्कमेनिस्तान में। कैसा डेजर्ट होगा ये? कोल्ड होगा डेजर्ट ये। और कहाँ पे होगा? तुर्कमेनिस्तान में। कहाँ पे होगा? तुर्कमेनिस्तान में डेजर्ट होगा ये। जल्दी से बाकी लोग भी यहाँ पे जो लोग नहीं जुड़े हैं वो अपने दोस्तों को शेयर कर देंगे। कल टेस्ट होगा इस चीज़ का। कोलोराडो प्लेटू कहाँ होगा? कोलोराडो प्लेटू ये कहाँ पे होगा? कोल्ड होगा, विंट होगा यूएसए में। कोल्ड होगा ये कहाँ पर? यूएसए में। ठीक है, कोल्ड होगा कहाँ पर? यूएसए में होगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। अगला सोनोरन डेजर्ट कहाँ पे होगा? सोनोरन डेजर्ट ये कहाँ पे होगा? गर्म होगा मैक्सिको और यूएसए में। ठीक, मैक्सिको और यूएसए में होगा। किजिलकुम, किजिलकुम डेजर्ट कैसा होगा? कोल्ड होगा। कहाँ पे होगा? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान। कहाँ पे होगा? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान। ठीक, किजिलकुम डेजर्ट हो गया ये आपका। कौन सा हो गया? किजिलकुम डेजर्ट। अब तकला मकान कहाँ पे होगा? तकला मकान मरुस्थल कहाँ पे होगा? ये कोल्ड होगा आपका, ठीक है, और कहाँ पे होगा? चाइना में। <clears throat> कहाँ पे होगा? चाइना में होगा ये, ठीक है, ये चाइना में होगा तकला मकान, दैट इज चाइना में।
चलिए ठीक, आगे लिखते हैं। अगला लिखेंगे थार डेजर्ट। आप जानते हैं इंडिया में होता है ये। थार डेजर्ट कहाँ पे है? इंडिया में, ठीक, इंडिया में। और इंडिया के साथ साथ कहाँ पर? पाकिस्तान में भी है थार। अब देखेंगे दस्ते लुत, दस्ते लुत कहाँ पर है ये? और दस्ते कबीर, दस्ते लुत कहाँ पे है? ईरान में। और दस्ते लुत भी कहाँ है? कबीर भी कहाँ है? ईरान में। और ये सब क्या है? हॉट, ये भी हॉट, ठीक है। अब बात करते हैं दस्ते मार्गो। दस्ते मार्गो कहाँ पे होगा? दस्ते मार्गो गर्म होगा अफगानिस्तान में। कहाँ होगा? अफगानिस्तान में होगा, गर्म होगा, लेकिन कहाँ पे होगा? अफगानिस्तान में होगा ये। तो दस्ते मार्गो कहाँ पे होगा? अफगानिस्तान में। गर्म मरुस्थल होते हैं ये। दुनिया के सारे मरुस्थल मैंने अभी आपको सारे ग्रासलैंड लिखवा दिए हैं, ये आपका दूसरा डेजर्ट लिखवा दे रहा हूँ। ये दोनों चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगे तो कल इसका टॉप फिफ्टी क्वेश्चन का टेस्ट हो जाएगा, जिससे आप लोग ये नहीं कह सकते सर हमने पढ़ा नहीं था। एक सेशन में पूरा कंप्लीट आपको डिटेल दे दिया जाएगा जिससे आप लोग प्रैक्टिस कर पाएँ। और दूसरे आपके सेशन में क्या होगा, आपके साथ टेस्ट होगा यहाँ पर। और अगर आप और भी कुछ नया सेशन चाहते हैं या वर्ल्ड ज्योग्राफी का सेशन चाहते हैं, पूरा कंप्लीट वर्ल्ड ज्योग्राफी का सेशन कराया जाए या मॉडर्न हिस्ट्री का कंप्लीट सेशन कराया जाए, आपको समझाया जाए, तो ये आप मुझसे बता सकते हैं, मैं वो सेशन भी आपका कंडक्ट करा दूंगा, ठीक है। आगे बात करते हैं अटाकामा डेजर्ट। क्या होगा? अटाकामा डेजर्ट, लिखिए अटाकामा डेजर्ट, अटाकामा डेजर्ट। अब अटाकामा डेजर्ट कहाँ पे है देखेंगे जरा। अटाकामा डेजर्ट आपका कहाँ पे है? आपका गर्म है ये, और चिली और पेरू में है।
चिली और पेरू में है। ठीक है, अगला लिखें मोजावे डेजर्ट। मोजावे डेजर्ट होगा जो कहाँ पे होगा? यूएसए में। कहाँ पे होगा? यूएसए में। कैसा होगा? हॉट। ठीक, आगे लिखेंगे Colombia, sorry Namib desert. Namib desert cold होगा ये नामीबिया में। गिब्सन और सिम्पसन ये दोनों कहाँ पे हैं? ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पे होंगे? ऑस्ट्रेलिया में होंगे। ठीक है, ये सारे डेजर्ट मैंने करा दिए आपको, जो डेजर्ट इंपॉर्टेंट आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते थे सारे के सारे डेजर्ट आपको मैंने यहाँ पे करा दिए। तो डेजर्ट जो दुनिया के सबसे बेहतरीन डेजर्ट थे जिनमें बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते थे, वो सारे मैंने आपसे कंडक्ट करके कंप्लीट करवा दिए हैं। इससे ज़्यादा कभी डेजर्ट आपसे नहीं पूछा जाएगा। ये एक तरीके की मैं फुल स्टॉप लगा दे रहा हूँ, इससे ज़्यादा दुनिया में डेजर्ट आपसे नहीं पूछे जाएंगे, कभी नहीं पूछा जाएगा। आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा, कभी डेजर्ट आपसे नहीं पूछा जाएगा इससे ज़्यादा। और डेजर्ट की डेफिनेशन क्या है? डेजर्ट की डेफिनेशन हमने बताई थी क्या होती है, जहाँ पर वार्षिक वर्षा का औसत 25 सेंटीमीटर से कम रहता है, जहाँ annual average rainfall below 25 centimetre होती है, दैट्स कॉल्ड डेजर्ट। और डेजर्ट में क्या होता है, मैक्सिमम डेजर्ट आपके 30 डिग्री और 90 डिग्री मिलेंगे बस। वर्ल्ड के जो डेजर्ट होते हैं एवरेज आपको 30 डिग्री पर और 90 डिग्री पर ही मिलेंगे। और वेस्टर्न पार्ट ऑफ कॉन्टिनेंट मिलते हैं, मतलब कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न हिस्से में ज़्यादा मिलते हैं। और डेजर्ट आपके ठंडे भी होते हैं, गर्म भी होते हैं, बालू के भी होते हैं, पत्थर के भी होते हैं, कंकड़ के भी होते हैं, बर्फ़ के भी होते हैं। दुनिया के दो सबसे बड़े डेजर्ट मैंने बताया, दो बर्फ़ के ही बने हैं, जिसका नाम अंटार्कटिका और आर्कटिक है। ठीक है, शायद आपने लिख रखा हो यहाँ पर, क्लियर है इतना ना? लिखो जरा, वर्ल्ड फेमस प्लेट्यू, विश्व के प्रमुख पठार। वर्ल्ड फेमस प्लेट्यू के बारे में बात करेंगे, विश्व के प्रमुख पठार के बारे में बात करेंगे, कौन कौन से प्लेट्यूज हैं और उनके type of major plateau of the world कौन कौन से, ये भी जानेंगे। ठीक है, वर्ल्ड फेमस प्लेट्यूज के बारे में जानेंगे। प्लेट्यूज क्या होते हैं, तो देखो प्लेट्यूज क्या होते हैं, एक एरिया ऐसा होता है, एक पहाड़, एक ज़मीन का ऐसा हिस्सा जो 1000 मीटर से अधिक ऊंचाई तक उठा हो, लेकिन उसका जो टॉप होता है बिल्कुल फ्लैट होता है। फ्लैट टॉप माउंटेन भी कह सकते हैं इसको, फ्लैट टॉप माउंटेन मतलब जिसका फ्लैट टॉप हो इतना, इसे क्या कहेंगे, प्लेट्यू कहेंगे। और इतनी ही ऊंची अगर इस तरह का आकृति हो उसे क्या कहेंगे, हाइट उतनी है लेकिन आकृति ऐसी है तो इसे क्या कहेंगे, माउंटेन कहेंगे। क्या कहेंगे? दिस इज कॉल्ड माउंटेन। ठीक है, देखो माउंटेन और प्लेट्यूज, प्लेट्यू कहाँ कहाँ पे होते हैं, प्लेट्यू कौन कौन से ये भी जानेंगे। ये जो इसका फ्लैट टॉप होता है ये आपका, आपका यहाँ पे प्लेट्यू मतलब पठार कहलाता है। क्लियर है इतना? तो लिखें जरा, दुनिया के कुछ इंपॉर्टेंट प्लेट्यूज लिख लेंगे। कहाँ कहाँ पे लिखो। सबसे पहला प्लेट्यू दक्कन का पठार, ये भारत के कितने राज्यों में है? Extend over eight states, entire South India में है ये, और तीन पर्वत श्रेणियों से घिरा हुआ है। कितने राज्यों में है? <clears throat> आठ राज्यों में फैला हुआ दक्कन का पठार भारत का। कहते हैं कि दक्कन पठार का जो क्षेत्रफल है भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग पच्चीस परसेंट है। तो भारत का सबसे बड़ा हिस्सा क्या है? पठारी हिस्सा है। पच्चीस परसेंट एरिया इसके अंतर्गत आता है आपका, और ये तीन पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है। Covered with three mountain range. क्या होगा? Covered with three mountain ranges. ठीक, अगला कौन सा है भारत में? कुछ फेमस प्लेट्यू लिख लीजिए आप यहाँ पर। दूसरा है, दूसरा भारत में ये कौन सा है जिसका नाम क्या है? छोटा नागपुर का पठार। छोटा नागपुर पठार जिसे हम लोग क्या कहते हैं? इंडियाज रूर कहते हैं। इंडियाज रूर मतलब होता है जहाँ पे मैक्सिमम क्या हो, जहाँ पे मैक्सिमम मिनरल डिपॉजिट होता है उसे क्या बोलते हैं? उसे रूर बोलते हैं। मैक्सिमम मिनरल डिपॉजिट यहाँ पाया जाता है, इसलिए क्या बोलते हैं? इंडियाज रूर। ठीक है, यहाँ बोलेंगे इंडियाज रूर। भारत का सबसे अधिक मिनरल डिपॉजिट यही मिलता है, इसलिए इसको इंडिया का रूर कहा गया है। तो ये भी देख सकते हैं छोटा नागपुर प्लेट्यू क्या है हमारा, वो मैक्सिमम मिनरल डिपॉजिट मिलने की वजह से क्या है, इसको इंडिया का रूर कहा गया, रूर क्षेत्र भी इसको हम लोग डिस्क्राइब कर सकते हैं। क्लियर है इतना? कोई डाउट इतने में तो पूछ सकते हैं आप लोग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करेंगे। यही प्लेट्यू रीजन हमारा जो अगला है, तो अगला कौन सा प्लेट्यू है? तिब्बतन प्लेट्यू। अगला प्लेट्यू जो तीसरा प्लेट्यू हम बात करेंगे यहाँ पर, तिब्बतन प्लेट्यू।
तिब्बत का पठार, तिब्बत का पठार कहाँ पे है? चाइना में। कहाँ पे है? चाइना में। कहते हैं इसे highest and biggest plateau on the earth, इसे पृथ्वी का इसे कहते हैं छत कहते हैं। ये क्या है? ये highest and biggest plateau on earth, सबसे बड़ा और सबसे कह सकते हैं पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ऊंचा प्लेट्यू है ये तिब्बत का पठार, जो पृथ्वी पर सबसे बड़ा और सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा पठार है ये, ठीक है, इसे कहते हैं सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा। चौथे नंबर पर कौन है? कटंगा प्लेट्यू। कटंगा प्लेट्यू कहाँ पे है? कटंगा प्लेट्यू आपका है कॉन्गो में। कहाँ पे होगा? कॉन्गो में होगा। फेमस फॉर कॉपर माइंस, ये किस लिए जाना जाता है? फेमस फॉर तांबे की खान के लिए जाना जाता है ये। किस लिए? तांबे की खान के लिए, फेमस फॉर कॉपर माइंस, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कहाँ पे? फेमस फॉर कॉपर माइंस, ठीक है। लास्ट में लिखते हैं कौन सा plateau? Deccan trap. Deccan trap कहते हैं क्या है ये? It is a part of peninsular plateau. क्या है? पार्ट ऑफ पेनिनसुलर प्लेट्यू का पार्ट है ये। और ये भी कहा गया this is a volcanic nature and igneous rock. क्या है? वॉल्केनिक नेचर का है ये एंड इग्नियस रॉक्स बना हुआ, ठीक है, लिख लिया। तो ये कुछ प्लेट्यूज थे जो मैंने आपको इनके बारे में बताया, दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेट्यूज में से एक जो बताया गया मेजर लैंड फॉर्म्स के बारे में <clears throat> जो आप जान चुके हैं। यहाँ पर कई सारे पठारों के बारे में आपको मैंने बता दिया। यहाँ पर दुनिया के जो इंपॉर्टेंट प्लेट्यूज थे वो भी जान लिया आपने, क्रस्टल प्लेट्यू जो बने वो भी जान गए आप। तो बहुत सारे प्लेट्यूज पठार जो यहाँ पर रह गए हैं यहाँ पर वो आपको पता चल गया है। वर्ल्ड के फेमस प्लेट्यूज हो गए, तिब्बत का पठार हो गया। अब लिखें आगे कुछ और प्लेट्यू लिखवा देता हूँ मैं आपको, <clears throat> कौन से प्लेट्यू कहाँ कहाँ पे हैं। मेजर प्लेट्यू में लिखा आपने डेक्कन ट्रैप, अब लिखो अगला तिब्बतन प्लेट्यू हो गया। अब लिखो कोलंबिया का स्नेक प्लेट्यू। अगला प्लेट्यू कौन सा है? स्नेक प्लेट्यू।
ये कहाँ पे है? कोलंबिया में। ये कोलंबिया में होगा। And river Columbia and tributary of Snake meet in this plateau. यहाँ पे कोलंबिया और स्नेक रिवर आपस में मर्ज होती हैं। यहाँ पे कोलंबिया नदी एंड स्नेक रिवर क्या होती है? मर्ज होती हैं आपस में, इसलिए इसका नाम क्या है? स्नैक प्लेट्यू रखा गया है ये। और ये कैसे रिजल्ट कैसे वॉल्केनिक बेसाल्टिक लावा से बना हुआ है। किससे बना? ये पहले आप जान लीजिए कहाँ पे है स्नैक प्लेट्यू, कहाँ? कोलंबिया में है, ये जानते रहिएगा। और कोलंबिया कहाँ है? साउथ अमेरिका में, ठीक। तो ये आपको जानना जरूरी है, कहाँ पे लोकेशन ज़्यादा पूछी जाती है, ठीक है। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं आगे। कोलंबिया स्नेक प्लेट्यू के बाद डेक्कन प्लेट्यू हो गया आपका। अगला लिखो किम्बर्ली प्लेट्यू। किम्बर्ली प्लेट्यू लिखेंगे ये। ये कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है, ऑस्ट्रेलिया में है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया में है, नॉर्दर्न पार्ट में, ऑस्ट्रेलिया में है ये। ये वॉल्केनिक इरप्शन से बना। किसके लिए जाना जाता है? मिनरल्स का रिजर्व। कौन कौन से मिनरल्स यहाँ पाए जाते हैं? मिनरल्स रिजर्व मिलते कौन कौन से यहाँ पर? यहाँ पे गोल्ड मिलता है, आयरन है, लेड है, जिंक है, सिल्वर है, ठीक है, और डायमंड है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं, ठीक है। ये सारे प्लेटों पे ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी, इसलिए जाना जाता है। कटंगा मैंने लिखवा दिया जो कि कांगो में है, आपने देखा यहाँ पर। और जो किसके लिए जाना जाता है कटंगा प्लेटू? कॉपर के लिए, अपने यहाँ पे कॉपर के लिए जाना जाता है, ठीक है। अब लिखेंगे कौन सा प्लेट्यू? लॉरेंशियन प्लेटू। अगला लिखें लॉरेंशियन, कहाँ पे है ये? कनाडा में है। कहाँ पे होगा? कनाडा में होगा ये। और किसके लिए जाना जाता है? आयरन और रिजर्व के लिए, ठीक। नेक्स्ट कौन सा है आपका? मैक्सिकन। ये किस लिए जाना जाता है? मिनरल स्टोर। इसके लिए मिनरल स्टोर जानते हैं, different type, it is called mineral store. इसको किस नाम से जानते हैं? नोन एज मिनरल स्टोर। जैसे हमारे यहाँ इंडियाज रूर कहते थे उसको, इसको मिनरल स्टोर कहते हैं। यहाँ पे क्या मिलता है? सिल्वर, कॉपर।
क्या मिलता है? सिल्वर और कॉपर। और यहाँ पे सिल्वर माइन है चिहुआ हुआ, यहाँ पे सबसे बड़ी माइन है किसकी? चिहुआ हुआ, जो कि किसकी माइन है? चिहुआ हुआ माइन है यहाँ पर, किसकी है? सिल्वर की। ठीक है, सिल्वर की सबसे बड़ी माइन है चिहुआ हुआ, यहाँ पर स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं तो लिखेंगे मैसिफ प्लेट्यू। अगला प्लेट्यू कौन से लिखेंगे? मैसिफ प्लेट्यू। मासिफ प्लेट्यू ये क्या होता है? मैसिफ प्लेट्यू कहाँ पर है? फ्रांस में है। कहाँ पर है? फ्रांस में है। और किसके लिए जाना जाता है? अंगूर की खेती के लिए। किसके लिए? अंगूर की खेती के लिए जाना जाता है ये, नोन फॉर ग्रेप्स। ठीक, अगला कौन सा है? लोएस का पठार, लोएस प्लेटू, जो कि आपका चाइना में है, पीला पठार, पीली मिट्टी से बन जाता है लोएस का पठार। ये कहाँ पे है? चाइना में, चाइना में है। Soil is made of fine particles, तो इसे क्या कहते हैं? येलो रिवर से बना हुआ है ये। ये क्या है? एक्सट्रीमली प्रोडक्टिव है ये, और crop grows along the soil yellow river. और ये कहाँ पे येलो रिवर है? ठीक है, ठीक हो गया। तो ये इतने पठार हैं यहाँ पर। नेक्स्ट देखेंगे लास्ट में कौन सा पठार होगा आपका। अगला पठार अनातोलिया प्लेट्यू, कहाँ पर? एशिया और तुर्की में है। अनातोलिया, अनातोलिया का पठार होगा, जो कि कहाँ पर है, स्थित है? एशिया में, थोड़ा सा एशिया में है, और मैक्सिमम कहाँ है? टर्की में। मैक्सिमम कहाँ? टर्की में है ये। और ये किस लिए जाना जाता है यहाँ पर? टिग्रिस और यूफ्रेटस रिवर यहाँ बहती है, यहाँ पर टिग्रिस और यूफ्रेटस रिवर। और यहाँ अंगोरा गोट्स के लिए, ये किसके लिए जाता है? Known for angora goats, angora बकरियों के लिए जाना जाता है, क्योंकि यहाँ क्या होता है? Precious wool production, precious wool production के लिए जाता है। अंगोरा गोट से जो है महँगा ऊन पैदा होता है, इसके लिए जाना जाता है अनातोलिया का पठार ये। I hope जान चुके होंगे ये, ठीक है। तो ये इतना था आपका आज का सेशन। I hope आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। सेशन अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे, इसको शेयर करेंगे, अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे और शेयर भी कर देंगे दोस्तों के साथ, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ेंगे, इसमें और चीज़ देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पर। तो इसको शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ। प्लस आपको बता दें कोड जब भी Subscription लेना होगा कोड जरूर यूज़ करें, Sanjai10 कोड। अगर आप कुछ भी आप यहाँ सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस कोड को यूज़ कर सकते हैं Sanjai10, इसको आप शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। Thank you so much, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है।